ओम साई राम, कैसे हैं आप लोग? I hope सब ठीक होंगे। आज मैं आप लोग के साथ शेयर कर रही हूँ दिवाली से पहले हम ऐसा रिलेटिव के साथ, फ्रेंड के साथ क्या करें जिससे कि हमारा रिश्ता बहुत ही अच्छा हो जाए। और मैं आप लोग के साथ शेयर करूँगी मैं अपनी ज़िंदगी में आ, इतना सक्सेस आखिर अपनी सोच की वजह से कैसे की हूँ, औरों से मेरी क्या सोच अलग है, वो मैं आप लोग के साथ शेयर करूँगी जिससे कि आप लोग को हेल्प मिले। और ये वीडियो तो आजकल मैं नहीं बना पा रही हूँ, आप लोग को पता होगा मेरी हाथ टूट गई है। आ, ये मेरी मम मतलब pihu की नानी और मौसी ने दिवाली गिफ्ट भेजे हैं, तो वही सब देख रहे हैं। तो मैंने सोचा मैं क्यों ना इस टॉपिक पे कुछ आप लोगों से बात करूँ। तो मैं ये बता रही हूँ कि देखिए, हर एक के लाइफ में कुछ ना कुछ प्रॉब्लम होती है, सभी के लाइफ में सुख दुख लिखा रहता है, वो हमें जीना ही पड़ता है। लेकिन थोड़ी बहुत रिश्ते में भी प्रॉब्लम हो जाती है। ये हो ही नहीं सकता है कि अपनों के साथ प्रॉब्लम ना हो। अगर अपनों के साथ थोड़ा भी प्रॉब्लम नहीं होता है ना, तो समझ लीजिए आप अपने हैं ही नहीं, क्योंकि एक दूसरे में कमी ज़रूर होती है और उस कमी को दूर करने के लिए ज़रूर एक दूसरे से लोग डिस्कस करते हैं, राय विचार लेते हैं, देते हैं, उसी में कभी कभार थोड़ी बहुत बहस हो जाती है। लेकिन हमें उस बहस को इतना भी खींचना नहीं चाहिए जिससे कि मतलब रिश्ते की डोर तो टूट ही जाए। हो सके हमें अपने बिहेवियर के कारण कुछ रिश्ते ऐसे होते हैं, कुछ लोग ऐसे होते हैं बहुत ज़्यादा इमोशनल कि दिल पे ले लेते हैं। तो हमें ऐसा कोई भी कर्म नहीं करना चाहिए कि हमारी वजह से, मतलब सपने में भी नहीं सोचना चाहिए कि हमारी वजह से किसी को नुकसान हो। थोड़ा बहुत नुकसान छोड़िए और कोई ज़िंदगी किसी के दाव पे लग जाए, ये काम तो कभी भी नहीं करना चाहिए। और मेरा ये मानना है, दिवाली है, होली है, पहले के लोग भी इसलिए स्टार्ट किए होंगे कि लाइफ में हर एक के लाइफ में टेंशन है, परेशानी है, और अगर कुछ रिश्ते कभी कभार जब हम साथ में रहते हैं तो थोड़ी बहुत प्रॉब्लम हो जाती है, तो उस रिश्ते को हम कैसे नॉर्मल करें, कैसे पहले के जैसा करें, वो एक ज़रिया है होली दिवाली। और इस चीज़ को मैं सच बोल रही हूँ, मैं कोई किताबी बातें नहीं बोल रही हूँ, ये मेरा सालों साल का एक्सपीरियंस है।
त्यौहार का दिन है तो मैं ज़्यादा नेगेटिव तो नहीं बोलूँगी कि मेरे साथ क्या-क्या हुआ, लेकिन मुझे नहीं <laughs> लगता है कि दुनिया में जो दुख तकलीफ़ है कोई भी रिश्ते में वो मेरे साथ नहीं हुआ है। लेकिन आप यकीन कीजिएगा, मैं सभी को माफ़ की हूँ और कैसे करती हूँ, बुरा मुझे भी लगता है, मैं भी इंसान हूँ, लेकिन आ, मैं कैसे माफ़ करती हूँ, मैं कैसे सालों सालों से मैके ससुराल नेवर फ्रेंड्स के साथ मैं आ, कैसे रिश्ता निभाई हूँ। और यकीन मानिएगा इस फार्मूला से सामने वाले का ही फ़ायदा नहीं होता है, खुद को भी बहुत ज़्यादा फ़ायदा होता है। इतनी खुशी मिलती है, इतना आनंद आता है कि सच में दिल से अगर आप किसी को माफ़ करेंगे ना तो सामने वाले के बाद में फ़ायदा होगा, आपका फ़ायदा पहले होगा। लेकिन अब बात ये आती है कि सच में अगर किसी ने बहुत गलत किया है, मतलब गलत मीन्स अति गलत किया है, उसको कैसे माफ़ करें? इतना महान तो हम हैं नहीं, बुरा तो लगता है, तो हम क्या करें? तो मैं बता रही हूँ, जो भी फेस्टिवल होता है, मैं ये नहीं कह रही हूँ कि हज़ारों लाखों में गिफ्ट एक दूसरे को दीजिए, लेकिन अगर किसी से प्रॉब्लम हो गई है तो आप दिवाली, होली जो भी है, होली में तो आप जो भी सामने वाले को खाना पसंद है वो चीज़ सारा पकवान बना के उनको ले जाइए, प्रणाम कीजिए और खाना खिलाइए और बस अगर हो सके तो मुंह से सॉरी भी बोल दीजिए। और ज़रूरी भी नहीं है सॉरी बोलना, अपने लोग से मतलब ना झुकने की ज़रूरत है ना झुकाने की ज़रूरत है। आ, मतलब आपका जाना ही सोचिए रिश्ते में बहुत ही एक नया रूप ले आएगा। थोड़ी सी हिचकिचाहट ज़रूर होगी आपको भी और सामने वाले को भी, लेकिन बहुत ही अच्छा तरीका है। और दिवाली में भी बस यही कि जो भी आपकी बजट है, सामने वाले को जो भी पसंद है वो आप गिफ्ट लेके जाइए, जो भी उनको खाना पसंद है, मिठाई पसंद है, जो भी है, फल पसंद है, ड्राई फ्रूट जो भी है, मतलब जो आपकी बजट है। मैं ये नहीं कह रही हूँ कि ओवर कर लीजिए रिलेशन को बनाने के लिए, लेकिन आप वो चीज़ लेके जाइए और बस जो भी है उनको दे दीजिए और विश कीजिए। बस मुझे नहीं लगता है कि सामने वाले इतने ईगो में होंगे या इतना मतलब दिल से माफ़ नहीं करेंगे। हाँ, हो सकता है थोड़ा टाइम लगेगा क्योंकि उनको भी झटका लगेगा कि कैसे, मतलब उम्मीद नहीं होगा कि ये कैसे आ सकती है, मैंने तो इसके साथ बहुत बुरा किया है। मतलब आप उनको मजबूर कर दीजिए अपने बिहेवियर से कि जो आपके साथ बहुत ज़्यादा गलत किया है उनके पैर पे जाके आप मतलब झुकना नहीं, प्रणाम कर रहे हैं और दीवाली में मिल रहे हैं, त्यौहार में मिल रहे हैं, तो ऐसा हो ही नहीं सकता है कि वो आपको दिल से नहीं माफ़ करेंगे। ये सारा चीज़ मैं अपना एक्सपीरियंस बता रही हूँ। लाइफ में सबके प्रॉब्लम होती है और मैं इसी फार्मूला के साथ कई सालों से यही चीज़ मैं करते आई हूँ और मुझे तो सच बोलूँ दिल से बहुत ही अच्छा लगता है ये चीज़ करना। और अब बात रही कि माफ़ कैसे करें, अगर हमारे साथ अगर किसी ने बहुत गलत किया है तो हम उसे माफ़ कैसे करें। तो देखिए, जब गलत करते हैं ना तो सच में बुरा लगता है कि अब ज़िंदगी भर के लिए ख़त्म, अब हम ऊपर चले जाएंगे लेकिन चेहरा भी नहीं देखेंगे। बहुत गुस्सा आता है, मैं इस चीज़ को मानती हूँ, बहुत मानती हूँ मैं। लेकिन अब उनको अपने रिलेटिव, अपने फ्रेंड को माफ़ कैसे करें, और माफ़ भी करना है तो अपने लिए, इससे बहुत ज़्यादा सुकून मिलता है। तो बस यही कीजिए, बुरा जो आपके साथ हुआ है, जो उन्होंने बोला है, उस चीज़ को बार-बार याद मत कीजिए। अच्छाई होगी, ऐसा हो ही नहीं सकता है। अगर आप में अच्छाई है तो भरोसा रखिए कि सामने वाले में भी बहुत अच्छाई होगी। आप दिन रात अकेले जब भी बैठते हैं तो उनकी अच्छाई को याद करते रहिए और ये जब करते रहेंगे ना, मैं देखिए इसी फार्मूले के साथ मैं हमेशा करती हूँ, जो भी मेरे साथ गलत करते हैं मैं उनकी अच्छाई ढूंढती रहती हूँ और मुझे इतनी अच्छाई मिल जाती है, आप यकीन नहीं करेंगे। मैं बजट से ज़्यादा गिफ्ट देने की कोशिश करती हूँ और बहुत खुश रखने की कोशिश करती हूँ। मेरा तो देखिए नेचर ऐसा है कि मैं दुख में भले किसी को शामिल नहीं करती हूँ, लेकिन मैं खुशी में बहुत ज़्यादा अपने को ढूंढती हूँ। और ये दुख में भी देखिए मेरा हाथ टूट गया है, लोग आए हैं, आप यकीन करेंगे मैं रोना धोना नहीं मचा रखी हूँ, मैं परेशान नहीं हूँ। लोग संडे में आए हैं, अपना छुट्टियाँ ख़राब किए हैं, तो मैं नहीं चाह रही थी कि उनका बर्बाद हो और हम लोग सब एंजॉय कर रहे हैं, पिज़्ज़ा मंगाई हूँ, सब लोग खुश हैं।